अगर आपका क्लोथिंग ब्रांड है देन ये वीडियो आपको हेल्प करेगी आपके क्लोथिंग ब्रांड को ग्रो करने के लिए। इस वीडियो में मैं आपको targeting के बारे में बताऊंगा, बजट के बारे में बताऊंगा, कुछ फनल स्ट्रैटेजीज बताऊंगा और किस तरह से आपको आपका बजट स्पेंड करना चाहिए उसके बारे में बताने वाला हूं। तो make sure that you watch this video till the end और सब्सक्राइब कर दीजिए इस चैनल को अगर आप नए हो इस चैनल पर और आपको चाहिए और वीडियोस जहां पर मैं आपको facebook ads, online business या फिर कैसे e-commerce business ग्रो होता है उसके बारे में बताऊं, तो make sure that you subscribe to this channel और लाइक कर देना इस वीडियो को। बाकी चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पर, मैं वहां पर आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से आप अपनी क्लोथिंग ब्रांड को ग्रो कर सकते हो। ओके, सो अभी हम आ चुके हैं हमारी लैपटॉप स्क्रीन पर। आप यहाँ पर देख रहे हो Facebook ads for clothing brand. यहाँ पर मैंने कुछ चीज़ें लिख रखी हैं जैसे budget required, ad type, targeting, ad process, important data और ग्रोथ पार्टनर। तो आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले जो चीज़ रिक्वायर्ड है दैट इज़ की बजट, की हमें बजट कितना रखना चाहिए। देखिए मिनिमम की मैं बात करूंगा इस पर्टिकुलर वीडियो में, इसमें मैं मिनिमम आपको बता ही दूंगा, बाकी मैक्सिमम की तो कोई लिमिट नहीं होती, जितना चाहे आप उतना कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन द प्रॉफिटेबिलिटी. ठीक है, तो बजट रिक्वायर्ड की अगर हम बात करें तो पहली चीज़ तो आपके पास अगर आप एड्स रन करने जा रहे हो, facebook ads की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, ठीक है, अगर आप facebook ads रन करने जा रहे हो तो आपके पास तीन महीने का कैश फ्लो तो होना ही चाहिए। अगर आपके पास तीन महीने का कैश फ्लो नहीं है, आप केवल आपके पास लेट सपोज कम अमाउंट है और आप ऐसा सोच रहे हो कि आप एड्स रन करोगे, उससे जो अमाउंट, उससे जो आपको रेवेन्यू आएगा उसको आप दोबारा री इन्वेस्ट कर दोगे, तो जनरली एक आइडियल केस में आप ये मान के चलो कि ऐसा नहीं होने वाला है। ठीक है, यानी कि कभी-कभी आपको अ, ऐसा नहीं होगा कि आपने ऐड चलाना शुरू किया और आपको तुरंत ही रिजल्ट मिलने लगे। ठीक है, तो उसके चांसेस कम है। सेकेंड चीज़ कि आ, इतना अगर आप तीन मंथ का कैश फ्लो रखते हो तो आपके पास एक वो रहता है, आपके पास बैकअप में प्लान रहता है कि ठीक है भाई मैं इतना स्पेंड कर रहा हूँ और उसको वापस आने में पास कुछ टाइम लग रहा है। फॉर एग्जांपल अगर आप इंडिया में e-commerce स्टोर चला रहे हो तो आपके पास जो सीओडी आता है तो सीओडी को, सीओडी का जो अमाउंट है वो आप तक आने में कम से कम दस बारह दिन तो लगेंगे लगेंगे, चौदह दिन तो लगेंगे लगेंगे। ठीक है, तो उसके लिए आपके पास कैश फ्लो अच्छा खासा होना चाहिए। अगर तीन महीने के तीन महीने ऐड चलाने का आपके पास पैसा है तो आप ऐड चलाओ। ठीक है, प्लस जो आपका बजट है वो आपके प्रोडक्ट पे डिपेंड करता है कि भाई आपके प्रोडक्ट का एवरेज कॉस्ट क्या है। अब मान लो कि अगर आपके प्रोडक्ट जो आप टी शर्ट सेल कर रहे हो, अगर टी शर्ट की मैं बात कर लेता हूँ, अगर आप टी शर्ट सेल कर रहे हो उसका एवरेज कॉस्ट लेट सपोज पाँच सौ रुपये है, छः सौ रुपये है। ठीक है, तो अगर पाँच सौ छः सौ का प्रोडक्ट है तो आप मिनिमम लाइक हज़ार रुपये पर डे तो स्पेंड करना ही है ना। आ, उससे कम आप स्पेंड करोगे तो फिर कोई मतलब नहीं है, फिर आपको डेटा बहुत धीरे धीरे गैदर होगा और अगर बहुत धीरे धीरे डेटा गैदर होगा तो आपको जल्दी रिजल्ट नहीं, मतलब जल्दी रिजल्ट भी नहीं मिलने वाले और आपका अमाउंट भी आ, आपको स्पेंड करते रहना पड़ेगा। ठीक है, तो अगर आप लेट सपोज पाँच सौ छः सौ हज़ार रुपये का आपका टी शर्ट या हुडी है या आप कोई आपने कुर्तीज वगैरह सेल कर रहे हो, वुमेन फैशन में हो, किसी भी क्लोथिंग में हो, ठीक है, आप ये क्लोथिंग का मतलब आप टी शर्ट सेल करते हो, क्लोथिंग ब्रांड वुमेन्स क्लोथिंग में हो, एथनिक वियर में हो, whatever that you are doing, आप इसमें ये चीज़ कर सकते हो। ठीक है, तो it depends on your product कि भाई आपके प्रोडक्ट का प्राइस क्या है। अब मान लो कि आपका प्रोडक्ट का प्राइस आप थोड़ा सा हाई हो, लेट सपोज पच्चीस सौ तीन हज़ार के आपके प्रोडक्ट है, तो अब वहाँ पर आप अगर पाँच सौ रुपये स्पेंड करोगे एड्स में तो कोई मतलब नहीं है। अगर आपका तीन हज़ार रुपये का प्रोडक्ट है तो एटलीस्ट पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये आपको पर डे एड में स्पेंड करने चाहिए, एवरेज प्राइस में आपको कह रहा हूँ ये। ठीक है, और तो इसीलिए मैंने जो मिनिमम रखा है that is thirty thousand to fifty thousand a month. इससे कम अगर आपके पास है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एड्स मत रन करो, ठीक है। बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। और हाँ, कुछ लोग लकी होंगे जिनको रिजल्ट मिल जाते हैं। लेट सपोज मान लो आपका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा यूनिक है या आपके प्रोडक्ट मतलब अचानक से वायरल हो गए हैं और लोग उसको खरीदने लगे, तो डेफिनेटली आप वो चीज़ कर सकते हो, लेकिन उसके चांसेस कम हैं। तो मेक श्योर कि आपके पास तीस हज़ार पर मंथ स्पेंड करने के लिए हो ही हो, और मिनिमम तीस हज़ार तो होना ही चाहिए यार पर डे। अगर आप हज़ार के भी ऐड नहीं चलाओगे तो फेसबुक को डेटा गैदर करने में टाइम लगेगा, प्लस आपको भी समझ नहीं आएगा कि किसको चलाऊं किसको बंद करूं। तो ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है, ये मैंने बता दी। बाकी मैक्सिमम की तो कोई लिमिट नहीं है, जैसे जैसे आप प्रॉफिटेबिलिटी हो रही है आप बढ़ाते जा सकते हो, ठीक है। सेकेंड चीज़ हम बात करते हैं एड टाइप्स की। दो एड टाइप्स मैं आपको अभी के टाइम पे रिकमेंड करूंगा 2023 में, दैट इज कि आप कैरोसेल एड रन कर सकते हो आपके क्लोथिंग ब्रांड के लिए, एंड सेकेंडली कि आप रील्स पर फोकस करो, आप ज़्यादा से ज़्यादा रील्स अपलोड करो, रील्स पे ऐड चलाओ। ये दोनों पे अभी के लिए रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं। हमारे जो भी ब्रांड्स हमारे साथ काम करते हैं, हमारी एजेंसी के साथ काम करते हैं, हमारी agencies which is basically Thrivelabs dot in, ठीक है। जो भी ब्रांड हमारे एजेंसीज के साथ काम कर रहे हैं क्लोथिंग ब्रांड, अब उनमें फ़ायदा यही हो रहा है कि हम इन दोनों चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं, दैट इज कैरोसेल एड और reel ad. Single image ad हमने चलाए थे वो ज़्यादा वर्क नहीं करते, कैरोसेल एड और रील एड ज़्यादा काम करते हो। तो आप भी चाहो तो आप अपने ब्रांड के लिए कैरोसेल एड्स और रील एड्स पे फोकस कर सकते हो, ठीक है। सेकेंड चीज़ targeting की मैं बात करूँ, यहाँ पर मैं कुछ आपको जनरल targeting ऑप्शंस दे रहा हूँ, आप इनका स्टैक बना सकते हो या सिंगल इंटरेस्ट targeting कर सकते हो या लेयरिंग कर सकते हो, दैट डिपेंड्स ऑन यू कि आपको क्या करना है। बट अगर मैं targeting की बात करूँ तो targeting के अंदर क्लोथिंग का इस्तेमाल आप कर सकते हो, T shirt, suit, salwar kameez, street wear, hip hop fashion, beauty, outfit, fashion accessories, इनका यूज़ करो। उसके साथ आपको सजेशन में काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप वो सजेशन भी ले सकते हो। ये targeting, आप मैंने targeting आपको बता दी, अब targeting यूज़ कैसे करनी है वो आपके ऊपर है। अगर आपको जानना है और ज़्यादा तो आप मेरी वर्कशॉप भी ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, ठीक है। क्लोथिंग हो गया, टी शर्ट हो गया, सूट्स हो गया, salwar kameez, street wear, hip hop fashion वगैरह, ये सब चीज़ों को आप targeting में यूज़ कर सकते हो। ऑल्सो लोकेशन targeting भी आप कर सकते हो, या फिर आप एज वाइज targeting देख लो कि आपका जो प्रोडक्ट है वो किस एज ग्रुप को ज़्यादा पसंद आएगा, तो आप केवल उस एज ग्रुप में अपने प्रोडक्ट्स को रन करिए। देन एड प्रोसेस की मैं बात कर लेता हूँ थोड़ा सा कि भाई एड प्रोसेस क्या रहने वाला है। यहाँ पर हमारा जो हमारा एड प्रोसेस रहेगा, आप मेजर फोकस करिए कि 90% ऑफ योर बजट, जो भी आपका बजट है 90% या 95% बजट मैं कहूँगा कि आप कोल्ड एड्स पे यूज़ करो, यानी कि इंटरेस्ट targeting पे यूज़ करिए, जहां पर आप नए लोगों तक अपने प्रोडक्ट को लेकर पहुंचाते हो। तो मेक श्योर कि आप 90% ऑफ द जो बजट है आपका वो कोल्ड एड पे रखो। उससे क्या होगा, उससे आपको फायदा होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नई ऑडियंस तक पहुंच पाओगे, ज़्यादा लोग आपके ब्रांड के साथ इंटरेक्ट करेंगे और यहाँ से आपको कस्टमर बेस मिलेगा। बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं कि वो बजट बहुत ज़्यादा स्पेंड किया नहीं होता उन्होंने, उनके पास डेटा बहुत ज़्यादा होता नहीं है और वो रीटारगेटिंग ऐड चलाने लगते हैं, एक पूरा प्रॉपर फनल क्रिएट कर देते हैं। देखो फनल बनाने के लिए आपके पास बजट होना चाहिए, ठीक है। यानी कि अगर आप वो चाहते हो कि भाई top of the funnel campaign बनाओ आप, फिर मिडिल बनाओ, बॉटम बनाओ, ये सब करने के लिए आपके पास अमाउंट होना चाहिए। अब अगर मान लो कि आपका हज़ार रुपये का बजट है पर डे का, तो आप उसी में अगर कोल्ड एड भी चला रहे हो, उसी में रीटारगेटिंग भी चला रहे हो, तो उससे आपको कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला, ठीक है। तो शुरुआत में मैं तो यही कहता हूँ भाई 90 to 95% of the budget just focus on the cold ad, बाकी का जो बचा हुआ 5-10% है उसको आप रीटारगेटिंग में लगा सकते हो। वो भी अगर वो रीटारगेटिंग आपकी काम कर रही है तो लगाओ, नहीं तो उसको भी आप कोल्ड एड में डाल दो, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको बजट को कैसे एलोकेशन करना है शुरुआत में, ठीक है। बाकी जैसे जैसे आप ग्रो करते जाओगे तो आपको खुद का एक्सपीरियंस आ जाएगा और आप उसने हिसाब से चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। आ, तो 90% ऑफ द बजट वो आपका कोल्ड एड्स पे जाने वाला है, बाकी जो 10% है that is on the retargeting. तो ये दोनों चीज़ आप देख लीजिए। देन एड सेट, अगर आप ये मिनिमम की मैं बात कर रहा हूँ और ये भी डिपेंड करेगा कि आपका प्रोडक्ट कितने का है। अगर आपका एवरेज प्रोडक्ट है 600, 800, 500, 600, 1000 रुपए का, तो आप इसमें 600 का मिनिमम बजट तो होना चाहिए किसी भी एड सेट को। अगर आप एड सेट बजट ऑप्टिमाइजेशन कर रहे हो तो मिनिमम 600 से बजट तो चलाओ ही चलाओ। ऐसा नहीं करो कि 200-300 रुपए का पर डे बजट चल रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। 600, 800, 1000 ऐसे करके एड सेट को बजट दीजिए और उस पर आप अपने एड्स को रन करिए। बहुत स्मॉल बजट के एड्स को रन मत करिए। देन आप थर्ड पॉइंट एक और हमारा फोर्थ पॉइंट दैट इज कि आप हॉरिजॉन्टल स्केलिंग के ऊपर जाइए कि आप अलग अलग एड सेट बनाइए, अलग अलग ऑडियंस को टेस्ट करिए और कोशिश करिए कि आप उसमें विनिंग ऑडियंस को फाइंड कर पाएँ और उसके साथ आप आगे जाओगे। तो ये चीज़ पे फोकस करो। ये चार चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं, इन चार चीज़ों पर फोकस करो और इससे आपके एड्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। दैट इज कि 90% of the budget on cold ad, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे फोकस करना। Then 10% on retargeting, ad set पे मिनिमम बजट कम से कम 600, 800, 1000 तो लगा ही लगाओ पर एड सेट, ताकि कोई भी एड सेट अपनी फुल पोटेंशियल पे रन हो पाए। देन आप हॉरिजॉन्टल स्केलिंग करिए, look for what working and not on what's not working. बहुत ज़्यादा ब्रांड क्या करते हैं, मान लो कि आपके पास एक कलेक्शन है, उस कलेक्शन के अंदर 10 प्रोडक्ट हैं, वो 10 प्रोडक्ट में 2 प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं, तो अब बहुत सारे ब्रांड क्या कहेंगे, वो कहेंगे कि भाई मेरे 8 प्रोडक्ट क्यों नहीं सेल हो रहे, मुझे वो 8 प्रोडक्ट सेल करने हैं। देखो भाई तुम्हारे 2 सेल हो रहे हैं, उनको ज़्यादा स्केल करो। सारे ब्रांड में जो 80-20 रूल है हर जगह लगता है, ठीक है। जो आपका 80% ऑफ द रेवेन्यू है वो आपको 20% ऑफ द प्रोडक्ट लेकर आएंगे। अगर आपके वेबसाइट पे दस, दस, अ, प्रोडक्ट हैं, ठीक है, 10 कलेक्शन, मान लो कि एक टी शर्ट कलेक्शन आपने बनाया और 10 प्रोडक्ट हैं उसमें अंदर, तो उसमें एक या दो डिज़ाइन ऐसी होंगी जो क्लिक कर जाएंगी लोगों को और वही ज़्यादा बिकेंगी। तो आपको फोकस ये करना है कि आप उन दोनों डिज़ाइन को स्टॉक में रखो और उनको बेचो। आप ये फोकस मत करो कि भाई मेरी 2 बिक रही है मुझे और भी 8 बेचनी है, वो धीरे धीरे निकल जाएंगी। लेकिन जो बिक रही है उसको स्केल करो, उसका जो मोमेंटम है उस मोमेंटम को मत खोने दो कि भाई वो दो सेल, दो वेब पर, दो प्रोडक्ट पे आपको परचेज मिल रही है तो आप कह रहे हो आपको 8 पे नहीं आ रही है, बाकी जो 8 बची उन पे नहीं आ रही और आपने उन दोनों पे भी अपना मोमेंटम खो दिया, ठीक है। तो वो दोनों को आप स्केल करो। तो ये चीज़ रखो कि भाई जो चीज़ काम कर रही है उस पर ज़्यादा फोकस होना चाहिए, ना कि जो चीज़ नहीं काम कर रही है उस पर फोकस करके, ठीक है। उस पर फोकस ऑब्वियसली करना है आपको, बट मेजर फोकस करो कि जो वर्क कर रहा है, जो वर्क कर रहा है उस पर आप अगर ज़्यादा फोकस करोगे तो एट दिस मोमेंट आप उससे काफ़ी ज़्यादा अमाउंट बना लोगे। और जब आपके पास पैसा होता है यार तो आप काफ़ी चीज़ें टेस्ट कर सकते हो। इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका मनी कितना है, रेवेन्यू कितना है आपके पास, ठीक है। आपके पास अच्छा खासा रेवेन्यू है तो आप आराम से प्रॉफिटेबिलिटी के साथ आप आराम से बहुत ज़्यादा चीज़ें को टेस्ट आउट कर सकते हो। ये मैंने जो 5 चीज़ें बताई हैं ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आपके ब्रांड को ग्रो करने के लिए, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि क्या डेटा आपको देखना है। सबसे पहली चीज़ की रोयास आप देखो कि आपको रिटर्न ऑन एड स्पेंड क्या मिल रहा है, ठीक है। यानी कि जो आपका रिटर्न ऑन एड स्पेंड है ठीक है, रिटर्न ऑन एड स्पेंड ये क्या है, आपने कितना खर्चा किया और कितना आपने रेवेन्यू डाला। अब ये चीज़ जो होती है, जैसे लोग कहते हैं कि भाई क्या रोआस अच्छा होता है, देखो रोआस अच्छा कुछ नहीं होता भाई, तुम्हारे ब्रांड के हिसाब से, आपके ब्रांड के हिसाब से आपका रोआस अच्छा है। हो सकता है किसी को फाइव एक्स रोआस बहुत अच्छा लग रहा हो, किसी के लिए फाइव एक्स रोआस शायद ब्रेक इवन हो या लॉस में हो, ठीक है। तो रोआस वो आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, आप कैलकुलेट करो कि भाई आपके लिए क्या चीज़, कितना आप स्पेंड कर सकते हो facebook ads में एक परचेज लाने के लिए। तो ये चीज़ आपको सबसे पहले देखनी है। देन जो दूसरी चीज़ है दैट इज सीटीआर, की कितने लोग आपके एड्स पे क्लिक कर रहे हैं, सीटीआर का परसेंटेज क्या है, ये चीज़ आपको देखनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देन आपका सीपीसी, ये कॉस्ट पर लिंक क्लिक आपको क्या मिल रहा है, कितने रुपए की लिंक क्लिक्स है, कितने लोग आपके लैंडिंग पेज पर जा रहे हैं, क्या जितने लोग लिंक क्लिक्स कर रहे हैं उतने ही लोग आपके लैंडिंग पेज पर जा रहे हैं या नहीं, या फिर कुछ डिफरेंस है, तो उस चीज़ को आप देख सकते हो। थोड़ा बहुत डिफरेंस रहता है पाँच दस परसेंट का, लेकिन अगर बहुत हैवी डिफरेंस है तो मेक श्योर कि भाई जो आपने ऐड में लिंक दिया है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं, ठीक है। देन आपको एक और चीज़ पे फोकस करना है, दैट इज कन्वर्जन रेट, कि आपका कन्वर्जन रेट क्या है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्जन रेट रखने की कोशिश करिए, दो परसेंट मिनिमम। हाँ, ये भी देखो बहुत सारी चीज़ें रिलेटेबल होती हैं। अब जैसे अगर आपका प्रोडक्ट काफ़ी महंगा है तो कन्वर्जन रेट कम रहेगा, लेकिन जो आपका रोआस है वो ज़्यादा रहेगा, ठीक है, क्योंकि आपका प्रोडक्ट महंगा है। बट स्टिल अगर आप एवरेज इंडस्ट्री की मैं बात करूँ तो आप conversion rate average industry in the sense कि एवरेज प्राइसिंग जो होती है हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार, उसमें आप कन्वर्जन रेट कोशिश करिए कि वन पॉइंट फाइव से टू परसेंट के ऊपर रहे या उतना है और आप प्रॉफिटेबल हो तो बहुत अच्छी बात है। तो कन्वर्जन रेट बढ़ाने के लिए आप लैंडिंग पेज पे अपना प्रोडक्ट पेज ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हो, यू नो ट्रस्ट बैजेस डाल सकते हो, स्कैर्सिटी डाल सकते हो, टेस्टिमोनियल्स डाल सकते हो, उन चीज़ों से आपका कन्वर्जन रेट इंक्रीज हो जाता है। तो ये चार चीज़ें हैं जिस पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है डेटा के तौर पे, कि इन पे आप ध्यान रखो, इनको अच्छा रखो तो आपका जो ओवरऑल सेल है वो बेटर होगी। अगर ये सारा डेटा आपका अच्छा आ रहा है तो आपकी जो सेल है वो डेफिनेटली बेटर होने वाली है। Now the fifth point, sorry fifth नहीं, one two three four five six, six point is the growth partner stuff. अगर आप चाहते हो हमारे साथ पार्टनर करना, जहां पर हम आपके ब्रांड को हेल्प करें ग्रो करने में, ठीक है, और अगर हम ऐसा नहीं कर पाते हैं तो वील वर्क फॉर फ्री, ठीक है। अब ये जो चीज़ है ये सब ब्रांड्स के लिए नहीं होती है, मतलब इन द सेंस कि हम सबके साथ काम नहीं करते हैं। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, आप वहाँ पर जा सकते हो, या फिर ये मैं लिंक दे रहा हूँ, आप Thrivelabs dot in slash about पर जाओगे और वहाँ पर आप अपना फॉर्म फिल करिए, जो भी फॉर्म है। अगर आप फॉर्म प्रॉपरली फिल करते हो, आपका फॉर्म को एक ऑडिट किया जाएगा, और अगर हमें लगता है कि भाई हम आपकी हेल्प कर सकते हैं तो आपको हमारी तरफ से कॉल आएगा, और अगर हमें लगता है कि भाई हम नहीं कर सकते आपकी हेल्प तो आपको कॉल नहीं आएगा। और अगर आपने फॉर्म प्रॉपरली नहीं भरा है, आपने वेबसाइट नहीं डाली है, आपने यू नो चीज़ें नहीं भरी है, तो आपको कॉल नहीं आने वाला। तो ये चीज़ है, अगर आप हमारे ग्रोथ पार्टनर बनना चाहते हो तो आप इस लिंक पर जा सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी ये लिंक दिया हुआ है, आप डेफिनेटली जाइए और उसको फॉर्म फिलअप करिए and you will be getting a call from our side अगर आपने फॉर्म को प्रॉपरली फिल किया है तो। बाकी अगर कोई भी क्वेश्चन है आपका क्लोथिंग ब्रांड को ग्रो करने को लेकर के, any question that you are having, आप वो क्वेश्चन चैट बॉक्स में नीचे डाल सकते हो और मैं आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई करूंगा। बाकी हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।